धाकर खबर के न्यूज रूम से मैं आपके साथ हूँ अक्रम रईस खान, करनाटक से बड़ी खबर आ रही है, ये दूर अप्पाने भावुक बाशन दे कर, emotionally drama करते हुए अपना इस्तिफा दे दिया है क्योंकि जब लगा कि शाम, दान, दंड, भेद अपना कर कुछ भी नहीं कर सकते हैं और किसी परकार भी बहुमत साबित नहीं कर सकते हैं तो एक emotionally कार्ड केला, विक्टिम कार्ड केला, मैं यह हूँ, मैं वह हूँ, मैं फला नहूं, इडिकाना हूँ, ऐसे करके बोला और फिर अपना स्तिफा दे दिया, अब हाँ जेडियेस कांगरीस के सरकार बनने जा रही है, मैं इस कबर में आपके सामने रखना चाहता हूं, ब गुपकार्टी चांटे सब्सक्राइब करते बावजूद इतनी बढ़ी भारती जनता-पाट्युस राज्युम नहीं जानतें थान। ताकतवर सरकार चलाने वाली भारतिय जिन्ता पार्टी ऐसे धरासाई होगी कि उसको इतनी भी हिम्मत नहीं पढ़ी कि वो भाहुमत तो साबित कराए क्योंकि किरकिरी होती तो विक्टिम कार्ड खेल दिया हम कहना है चाहते हैं इस खबर में मैं आपके सामने रखना है चाहत को के दो शक्स और दोनों शक्स वो मुसल्मान हैं वो मुसल्मान नेता हैं दोनों के दोनों जीनों ने भारतिय जिन्ता पार्टी की पूरी नीती रण नीती को धराशाई कर दिया उनमें से एक का नाम है कांग्रेस के गुलाम नभी आजार दोर दूश्रे जेडियस जन्ता दर सेकुलर के दानिशली इन दो मुस्लिम नेताओं ने भरते जनता पाटी की पूरी स्टेटिजी को धराशाई कर दिया धूल चटा दिया क्या कहें बहुत कुछ कह सकते हैं बहुत सारे अलफाज हैं लेकिन आपको बताऊंगा कि कैसे धराशाई कर दिया मैं आपको दिखान आना शुरू हुआ और जब तस्वीर तीवी पर उभरनी शुरू हुई तो यहीं से इन दोनों मुस्लिम ने ताओं ने पूरा ये चक्रवी उर्चना शुरू किया और यहां से चक्रवी की शुरूइफट हुई जिसमेः भारते जंता पाटी का हर हतकंडा शाम, धान, दन ED, CBI, NIA, Police, Income Tax, सब धराशाई हो गया, जो हर हतकंड अपना ना था, 100 करोड, सब धराशाई हो गया, कोई हतकंडा नहीं चल पाया, खूब दिखा गया, भूपूम मीडिया का भी हतकंडा नहीं चल पाया, भूपूम मीडिया खूब अपनी दलाली में लग रहा, खूब अप लेकिन सारी रणी थी धरशाई कर दी, इस खाबर में हम प्रूफ करेंगा, आपके सामने, बताएंगे आपको के गुलाम नभी आज़ाद, और दानिश अली की वो क्या स्टेटिजी थी, क्या वो चक्रवियू था, जो उन्होंने 14 माई से रचना शुरू किया था, और आज ने लगी कि त्रिशंकु विधानसबा है, तो इन दोनों नेताओं ने आपस में संपर्क किया, गुलाम नभी आज़ाद ने, जो रिपोर्ट है अंदुर जी, हमारे सूत्र बताते हैं, गुलाम नभी आज़ाद में संपर्किया सीधे दानिश अली से, वो दानिश अली से क कि देखो, ऐसे त्रिशंकु विधानसबा के नतीजे आ रहे हैं, भारते जिंताबाटी सो का अंगड़ा पार कर रही है, हम तुम्हारी पार्टी के नेता को मुख्यमंतरी तसलीम कर सकते हैं, अगर तुम हमारे साथ आजाओ, हम सामपर्दाइक ताक्तों को आगे बढ़ने इसके इनके चक्रव्यू की रचना रचने के बाद बीजेपी ने, क्योंकि राजेपाल तो उनी का बैठा है, जो आता है नागपर की इनुएस्ट्री से, वहां का राजेपाल बैठा है, वैजू भाईवाला, उस राजेपाल ने भारते जनता पार्टी के मुख्यमंतरी को इसको नो बजे सपत दिला दी, सपत दिला दी, मामला रात को ही लेकर कोट पहुँच गए, यह पूरा चक्रव्यू का इस्सा था, मामला रात को सुप्रीम कोट खुला, सुप्रीम कोट में रात को तीन गटे बहस होई, फिर अठारा तारिक को अगले दिन बहस होई, सत्रा को ख्रः सपत दिला दिगई 18 को भैस होई यह भी एक किस्टाइश का हिशा मानिए राजे पॉल के फैसले पर सुप्रीम कोरट ने साफ कह दिया कि हमकोई रोक नहीं लगाएंगे सही यह कि राज्येपाल ने जिस तरीके से सपद दिलाई है तो राज्येपाल अब जिननोंने सपद लिया वह लुग बहुतत करके दिखाए और चाहरे तक का टाइम दे दिया का हतकंड आपना कर किसी भी तरीके से भारतिय जंता-पार्टी सरकार बनाने की कोशिश कर सकती है लेकिन हुआ यही कॉंग्रेस की स्ट्रेटिजी काम आई वो गई तो थी प्रोटेम स्पीकर के लिए लेकिन वहां से गाईलाइन जारी हो गई सुप्रीम कोट के और वो ही इस कब क्या हो रहा है विधान सबा में यही से शारे सामदाम दंडबेद अपनाने वाली भरते जंतापाटी धरशाई होगी क्योंकि जब कैमरे के सामने पूरे देश के सामने नंगा होगी तो कैसे बच पाएगी किस तहीके से कह पाएगी कि हम जीरो टॉलरेंस की बात करते है ब्रस्टा चार के मामले में हम जीरो टॉलरेंस की बात करते हैं इसके मामले में उसके मामले में कैसे मच पाएगी तो कुल मिला कर ये कि जो चक्रवियू की रचना शुरूर की थी गुलाब नभी अजाद और दानी शनीले वो अभी तक काम्याब होती दिखाई दे रही है जेडियस और कॉंगरेज की एक चीज आप से और बता दूँ चाहता तो था कि अलग से खबर करूँ एक चीज आप से और बता दूँ इसके नतीजे का असर बहुत दूर तक दिखाई देने वाला है जिस तरी के सिवी पक्षी लोग एक साथ जुड़े और उन्हाने भारती जनता पार्टी के हरतकंडे को धराशाई कर दिया इसका असर बहुत दूर तक दिखाई देने वाला है इसी सवाल के साथ आपको छोड़े जा रहा हूं किया ये असर बहुत दूर तक दिखाई देने वाला है तो आप कमेंट्स के रुपे अपनी राय दीजेगा खबर को ल